कि गांदी जी ने बड़े बड़े काम किये विए सब बताए गया मैं दोहरा नहीं चाहता हूँ देश को आजादी मिली क्या क्या किया गांदी जी ने लेकिन सब कुछ जो हासिल हुआ उसके केंदर बिंदु में एक ही बात थी सत्य और जीवन भर वो सत्य से बढ़े रहे और सत्य के अधिन उने काम किया आशर्न किया उनके जीवन के भर पहलू को जाची आप इसके अलावा और कुछ नहीं था उनके जीवन में जीतनी चुनोती आईं जीतनी परिक्षाएं आईं सत्य कभी नहीं त्यागा और महात्मा गंधी अंतरधनी को पहचान लिए परिड़ाम हुआ कि रास्टर पिता हो गए एक और चीज़ मैं आपसे कहना चाहता हूँ साहिद कम लोगों को मालूम है देश में अनेक लोगों को पड़े लिखे लोगों को भरानती है कि गांधी जी के पास ला डिगरी थी गांधी जी के पास कोई डिगरी नहीं थी अभी मैं बताऊंगा कुछ लोग मंच पर भी परतिकार करेंगा लेकिन मैं तर्थियों के साथ आगे बात करूँगा कौन कहेगा कि गांधी जी एजुकेटिड नहीं थे परसिक्षित नहीं थे मुझे नहीं लगता है किसी में साहस है जो बात कह सकता है बट डिद यू नो देड नाट है वे सिंगल इनिवर्स्टी डिगरी और कॉलिफिकेशन there are many of us who think that Mahatma Gandhi had a law degree no he did not his only qualification was a high school diploma he qualified to practice law he did not have a law degree he had no degree just, just look at how educated he was father of the nation Rastra Pita Bani so let me also make it clear to you that do not only be indulging in the formal connection with the degree and what you think is education के ओल डिगरी एजुकेशन के अआन海 के ओल जुकेशन के ओल